हेलो फैमिली, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल Munna kitchen में। आज हम आपके लिए लेके आए स्ट्रीट स्टाइल चाइनीज़ भेल बनाने की बहुत ही मज़ेदार रेसिपी। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। तो आइए चाइनीज़ भेल बनाना शुरू करते हैं। चाइनीज़ भेल बनाने के लिए सबसे पहले हम पत्ते गोभी को लंबे लंबे शेप में कट कर लेंगे कुछ इस प्रकार से। थोड़ी देर के बाद आप देख सकते हैं हमने सारे पत्ते गोभी को कट कर लिया है। पत्ता गोभी कट करने के बाद अब हम इसे एक प्लेट में रख देंगे कुछ इस प्रकार से। इसी के साथ अब हम थोड़ा सा स्प्रिंग अनियन ले लेंगे, उसे बारीक बारीक कट कर लेंगे। स्प्रिंग अनियन को कट करने के बाद अब हम एक बड़ा सा बाउल ले लेंगे, उसमें कटे हुए पत्ता गोभी को ऐड कर देंगे कुछ इस प्रकार से। पत्ता गोभी ऐड करने के बाद अब हम इसमें चाइनीज़ नमकीन को ऐड कर देंगे। नमकीन ऐड करने के बाद अब हम इसमें होममेड शेजवान चटनी को ऐड कर देंगे। ये चटनी होममेड चटनी है, इसकी रेसिपी आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी। साथ ही इसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दिया है। चटनी ऐड करने के बाद अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे कुछ इस प्रकार से। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें कटे हुए स्प्रिंग अनियन को ऐड कर देंगे और इसे एक बार मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं आपका चाइनीज़ भेल बनके एकदम अच्छी तरह से तैयार हो चुका है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे कुछ इस प्रकार से। इसी के साथ आप देख सकते हैं आपका चाइनीज़ भेल दिखने में काफ़ी बेहतरीन दिख रहा है, साथ ही खाने में आपको उतना ही टेस्टी रहेगा। अगर वीडियो पसंद आए तो आप लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। साथ ही आप भी अपने घर पर एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए ये रेसिपी और हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बताना ना भूलें आपको आज की हमारी रेसिपी कैसी लगी। धन्यवाद।